नमस्कार, Nirala Construction के एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनते हुए घर के लिए जो छत के ढलाई से पहले तक का काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। इसके पूरे काम को दिखाने के साथ साथ आपको ये भी बता दूंगा कि आखिर इस घर को बनाने में छत के ढलाई से पहले तक का काम करवाने में टोटल कितना रुपये तक का खर्चा है वो आ चुका है। तो ज़्यादा लेट ना करते हुए चलिए स्टेप वाइज वीडियो को देखते हैं। आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर इस घर का साइज़ क्या है, कितना लंबा और कितना चौड़ा इस घर का साइज़ को रखा गया है, कितना स्क्वायर फीट में बनाया जा रहा है, चूँकि इसी के अनुसार खर्चा आता है। तो इस घर का फ्रंट व्यू की बात कर लिया जाए तो 40 फीट का फ्रंट व्यू रखा गया है यहाँ से लेकर वहाँ तक। उसके साथ साथ अगर साइड व्यू की बात कर ली जाए तो यहाँ से लेकर वहाँ तक 40 फीट का रखा गया है। और अगर स्क्वायर फीट की बात कर लिया जाए तो 1600 स्क्वायर फीट में इस घर के लिए काम को किया जा रहा है। बहुत ही आसानी के साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। चलते हैं जल्दी से घर के अंदर और देखते हैं किस तरीके से काम किया गया। उसके साथ साथ एक बात और जान लीजिए कि इस घर को 16 कॉलम के साथ में बनाया जा रहा है, जिसका साइज़ 9 इंची बाई 9 इंची का रखा गया है और 12 एम एम का चार चार सरिया के साथ में काम किया जा रहा है। तो दोस्तों, अब चलते हैं जल्दी से अंदर और देख लेते हैं कि आखिर अंदर में इस घर के लिए किस तरीके से काम किया जा रहा है। बेटर एक्सपीरियंस के लिए आप लोग को मैं आज इस घर के लिए टॉप व्यू भी दिखाने वाला हूँ, आप देखिएगा ज़रूर। उसके साथ साथ खर्च के बारे में भी बता दूंगा। इस घर का लगभग 4 फीट बाई 7 फीट का आसपास तक का मेन डोर रखा गया है। लगभग बीचों बीच इस घर के लिए मेन एंट्रेंस गेट रखा गया। उसके साथ साथ ये सीढ़ी रूम है, उसके लिए सीढ़ी का काम किया गया है। उसके साथ साथ दाहिने तरफ में भी ये रूम है, उसके लिए विंडो का काम आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। हालांकि इस घर के लिए जो ज़्यादातर विंडो है उसे बॉक्स डिजाइन के साथ में ही बनाया जा रहा है। ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, चलेंगे घर के अंदर और घर के छत के ऊपर भी चलेंगे, देखेंगे कि किस तरीके से इस घर के लिए काम को किया जा रहा है। ऊपर में देख पा रहे हो जो जोड़ाई कम किया गया वहाँ पे इस घर के लिए ग्रिल का काम किया जाएगा, ताकि घुसने के साथ ही जो हॉल है या फिर जो डाइनिंग एरिया है यहाँ पे आपको लाइट है वो मिलता रहे। तो जैसे ही आप घर में एंटर करते हो आपको हॉल मिलता है, आगे में है डाइनिंग एरिया, दोनों के बीच में आपको आर्क शेप का किया हुआ काम भी नज़र आता है। उधर रूम है, उधर भी रूम है, उसके बाद फिर किचन है, उसके साथ फिर इधर आपको पहला रूम देखने को मिला था, उस उधर भी रूम है, उसके साथ एक और रूम है, उसके साथ साथ फिर यहाँ पे घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथरूम और इसके साथ साथ सीढ़ी का काम आप देख पा रहे हो। हालांकि बहुत अच्छा तरीके से आप समझ पाए, इसलिए मैं आप लोग को इस घर के लिए टॉप भी दिखा दूंगा। अंदर का ज़्यादातर जो दीवार है वो 5 इंची के साथ है, बाहर का दीवार है वो 10 इंची के साथ रखा गया है। तो चलिए आपको टॉप व्यू दिखाता हूँ ताकि आप बहुत अच्छे तरीके से समझ पाए। सीढ़ी का भी काम आप देख पा रहे हैं कि पहला फ्लाइट पार्ट और लैंडिंग है उसका काम किया जा चुका है। यह पहला फ्लाइट पार्ट है, वो लैंडिंग है, बिल्कुल क्लॉक वाइज वास्तु के अनुसार बना हुआ ये सीढ़ी है। और यहाँ पे 8 एम एम और 10 एम एम का सरिया के साथ में सीढ़ी का काम है वो किया जा रहा है, ये आप देख पा रहे हो। अगर बात किया जाए कि किस फेस का ये घर है तो ये साउथ फेसिंग घर है और इसके साथ साथ ऊपर का जो काम किया गया है उसको आप देखिए। ये आपका हो गया इस घर के लिए टॉप व्यू। ये सीढ़ी के जस्ट बगल में मैं खड़ा हूँ, वहाँ पे मेन एंट्रेंस हुआ। जैसे ही घर में एंटर करते हो आपको मिल जाता है हॉल।
और इसके साथ साथ इधर आपको देखने को मिल जाता है इस घर के लिए सीढ़ी, और सीढ़ी का लैंडिंग के आसपास में खड़ा हूँ, आप इजीली देख पा रहे हो। यहाँ पे मिल गया इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट और बाथरूम, आप देख पा रहे हो। उसके साथ साथ वहाँ पे इस घर के लिए मेन एंट्रेंस के साथ आप जैसे घर में एंटर करते हो उसके जस्ट बगल में मिलता है पहला रूम। देखिए वो पहला रूम है और इसके साथ साथ वहाँ पे उस कॉर्नर पे दूसरा रूम है, उसके साथ साथ उसके जस्ट बगल में तीसरा रूम है, उसके साथ साथ इस कॉर्नर पे इस घर के लिए चौथा रूम है और इसके साथ साथ यहाँ पे इस घर के लिए पांचवा रूम है। टोटल पाँच रूम के साथ में यहाँ पे काम किया जा रहा है। ये देखिए पांचवा रूम है, ये चौथा रूम है, वो तीसरा रूम है, उस कॉर्नर पर दूसरा रूम है और यहाँ पे है वो पहला रूम है। अब किचन और इसके साथ साथ सीढ़ी और बाथरूम का में जाने तो बीच में आपको हॉल और डाइनिंग एरिया देखने को मिलता है, ये आप देख पा रहे हो। और इसके साथ साथ बात कर लीजिए तो उसके, उसके जस्ट बगल में आपको मिल जाता है इस घर के लिए किचन, डाइनिंग एरिया के जस्ट बगल में किचन है, बीचों बीच डाइनिंग एरिया, उसके जस्ट बगल में वो किचन है, इसलिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये आपका टॉयलेट और बाथरूम का काम यहाँ पे किया जा रहा है। और इसके साथ साथ ये देखिए जो अंदर का दीवार है वो सारा पाँच इंच के साथ है और जो बाहर का दीवार है वो दस इंच के साथ है। तो इस घर के लिए पाँच बेडरूम के अलावा hall, dining area, kitchen, toilet, bathroom के साथ सीढ़ी वाला बनता हुआ घर है। सोलह कॉलम के साथ में काम किया जा रहा है। छत के ढलाई से पहले तक का पूरा यहाँ पे जो ब्रिक वर्क है उसे कंप्लीट किया गया है। अब सेंटरिंग का काम करते हुए घर का जो काम है, ढलाई का काम उसे किया जाएगा। अंदर का सारा दीवार पाँच इंची के लिए है, यहाँ पे इजीली आप देख पा रहे हो। तो इस तरीके से सोलह सौ स्क्वायर फीट में पाँच कमरा वाला बनता हुआ ये घर है। बहुत ही आसानी के साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अंदर का सारा दीवार पाँच इंची, बाहर का दीवार है वो दस इंची के साथ में रखा गया है। और सीढ़ी का काम भी आपने देख लिया है कि किस तरीके से यहाँ पे किया गया है। तो दोस्तों काम तो आपने देख लिया है कि किस तरीके से इस घर के लिए अब तक का काम किया गया है। अब जान लेते हैं कि छत के ढलाई से पहले तक का जो काम अब तक किया गया है, इसको करवाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा है वो आ चुका है। तो इस घर के मालिक और ठेकेदार के अनुसार इस घर को बनाने में अब तक आठ लाख बीस हज़ार रुपये से लेकर साढ़े आठ लाख के बीच में खर्चा है वो आ चुका है। इसमें लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट को भी इंक्लूड किया गया है, जैसे कि ईंटा, बालू, गिट्टी, सीमेंट, उसके साथ सरिया और जो भी लेबर चार्जेस है सारा चीज़ को इंक्लूड करते हुए खर्चा मैं आप लोग को बता दिया हूँ। तो जैसे जैसे काम को आगे बढ़ाया जाएगा वैसे वैसे मैं आप लोग के लिए वीडियो लाऊंगा, दिखाऊंगा, बताऊंगा कि किस तरीक़ा से इस घर को कंप्लीट किया गया और बिल्कुल फिनिशिंग तक, जैसे कि छत का ढलाई होगा, प्लास्टर होगा, पेंटिंग होगा, वो सारा काम का स्टेप वाइज वीडियो लाऊंगा, बताऊंगा। हालांकि इस घर के लिए तीसरा वीडियो है। इस घर के लिए जो प्लिंथ लेवल तक का काम किया गया था उसके बारे में वीडियो बनाया था मैंने, लिंटर लेवल तक के बारे में भी बताया था, अब छत के ढलाई के बारे में भी अभी बता दिया है। आगे आने वाला जो वीडियो होगा उसको देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। घर का नक्शा बनवाना चाहते हो मुझसे तो डायरेक्टली मुझसे बात करते हुए आप अपने घर के लिए नक्शा भी निकलवा सकते हो। तो बहुत जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।